सिनेमा ने बोलना सीखा। इसके प्रश्नोत्तर करेंगे आज हम। पाठ से, जब पहली बोलती फ़िल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर कौन से वाक्य छापे गए? उस फ़िल्म में कितने चेहरे थे, स्पष्ट कीजिए। अब इसका उत्तर हो जाएगा, जब पहली बोलती फ़िल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर कौन से वाक्य छापे गए थे, उस फ़िल्म में कितने चेहरे थे? पहली बोलती फ़िल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर आलम आरा वाक्य लिखा था। उसके पोस्टर में क्या लिखा हुआ था? आलम आरा। पहली बोलती फ़िल्म थी और अठहत्तर मुर्दा इंसान ज़िंदा हो गए, उनको बोलते बातें करते दे, देख देश की पहली सवाक बोलती फ़िल्म आलम आरा के पोस्टरों पर विज्ञापन की ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी। क्या लिखी हुई थी? कि आलम आरा वाक्य लिखा था, अठहत्तर मुर्दा इंसान ज़िंदा हो गए हैं, उनको बोलते बातें करते देख देश की पहली सवाक बोलती फ़िल्म आलम आरा के पोस्टरों पर विज्ञापन की ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी। अब दूसरा प्रश्न है, पहला बोलता सिनेमा बनाने के लिए फिल्मकार अर्देशिर एम ईरानी को प्रेरणा कहाँ से मिली? उन्होंने आलम आरा फ़िल्म के लिए आधार कहाँ से लिया? विचार व्यक्त कीजिए। इसका उत्तर हो जाएगा, पहली बोलती फ़िल्म जब बनी थी तो आलम आरा बनाने वाले फिल्मकार थे अर्देशिर एम ईरानी। कौन थे? अर्देशिर एम ईरानी थे। उन्नीस सौ उनतीस में हॉलीवुड की एक बोलती फ़िल्म सोबोट देखी। उनने उन्नीस सौ इकतीस में एक हॉलीवुड की एक बोलती फ़िल्म सोबोट देखी और उनके मन में बोलती फ़िल्म बनाने की इच्छा जगी। उस हॉलीवुड की पिक्चर को देख करके, फ़िल्म देख करके उनके मन में एक बोलती फ़िल्म बनाने की मन में इच्छा जगी। वह हॉलीवुड कौन सी फ़िल्म थी? शोबोट। कौन सी थी? शोबोट देखी थी उन्होंने। उसके, उनके मन में बोलती फ़िल्म बनाने की इच्छा जगी और पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को आधार बनाकर उन्होंने अपनी पहल फ़िल्म पटकथा बनाई। उन्होंने पहले इसकी पटकथा बनाई इस पिक्चर की। तो तीसरा प्रश्न है, विट्ठल का चयन आलम आरा फ़िल्म के नायक के रूप हुआ, लेकिन उन्हें हटाया क्यों नहीं गया? विट्ठल ने पुनः नायक होने के लिए क्या किया, विचार प्रकट कीजिए। अब एक बार और देख लेंगे। तीसरा प्रश्न है, विट्ठल का चयन आलम आरा फ़िल्म के नायक के रूप हुआ, लेकिन उन्हें हटाया क्यों गया? विट्ठल ने पुनः नायक होने के लिए क्या किया, विचार प्रकट कीजिए। अल प्रश्न है, विट्ठल का पहले नायक के तौर पर चयन हो गया था, लेकिन बाद में उनको उर्दू बोलने में क्या होती थी? दिक्कतें होती थी, उनसे उन्हें उर्दू बोलने में, उर्दू बोलनी नहीं आती थी, उन्हें दिक्कत होती थी उर्दू बोलने में, मुश्किलें आती थी, जिसकी वजह से उन्हें हटा दिया गया था। फ़िल्म नायक के तौर पर उन्हें नहीं लिया गया, इस कारण उन्हें हटा दिया गया था। और विट्ठल नाराज़ हो गए, जिसकी वजह से क्या हो गए थे, वह नाराज़ हो गए थे और और अपना हक पाने के लिए उन्होंने मुकदमा कर दिया और वह नाराज़ हो गए, अपना हक पाने के लिए वह उन्होंने मुकदमा कर दिया। उस दौर में उनका मुकदमा मोहम्मद अली जिन्ना ने लड़ा। उस समय के जो वकील थे मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने उनका मुकदमा लड़ा। उस तब उस समय के मशहूर वकील थे वह। विट्ठल मुकदमा जीते और भारत की पहली बोलती फ़िल्म के नायक बने। फिर दोबारा वह पुनः वह केस जीत गए और मुकदमा जीते, तो उसके बाद पहली बोलती फ़िल्म के वह क्या बने, नायक बने। अब इसका चौथा प्रश्न है, पहली सवाक फ़िल्म के निर्माता अर्देशिर को जब सम्मानित किया गया तब सम्मानकर्ताओं ने उनके लिए क्या कहा था? अर्देशिर ने क्या कहा और इस प्रसंग में लेखक ने क्या टिप्पणी की है, लिखिए। इसका उत्तर हो जाएगा, सवाक सिनेमा के नए दौर की शुरुआत कराने वाले निर्माता अर्देशिर अर्देशिर एम ईरानी इतने विनम्र थे कि 1956 में आलम आरा के प्रदर्शन के 25 वर्ष पूरे होने पर उन्हें सम्मानित किया गया था। तब क्या हो गए थे, 1956 में उनके उस पिक्चर के 25 वर्ष पूरे होने पर उन्हें सम्मानित किया गया था। उन्हें भारतीय सवाक फ़िल्मों का पिता कहा गया। क्या कहा जाता है उन्हें? भारतीय बोलती फ़िल्म का क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है, पिता कहा गया। उन्होंने इस मौके पर कहा था, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की ज़रूरत नहीं है, इतना बड़ा पुरस्कार इनाम देने की मुझे क्या नहीं है, ज़रूरत नहीं है। मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से का ज़रूरी योगदान दिया है। मैंने तो इसके लिए क्या किया, अपने देश का ज़रूरी हिस्सा अनुदान दिया है, योगदान दिया है मैंने तो। ठीक। अब पाठ से आगे प्रश्न है, मूक सिनेमा में संवाद नहीं होते, उन्हें दैहिक अभिनय की प्रधानता होती है। जब सिनेमा बोलने लगा उसमें अनेक परिवर्तन हुए। उन परिवर्तनों को अभिनेता, दर्शक और कुछ तकनीकी दृष्टि के आधार पर आधार लेकर खोजें, साथ ही अपनी कल्पना का भी सहयोग लें। ये पाठ से आगे डब फ़िल्में किसे कहते हैं? कभी डब फ़िल्में की अभिनेता के मुँह खोलने और आवाज़ में अंतर आ जाता है, इसका कारण क्या हो जाता है? अब पाठ से आगे पहला प्रश्न है, मूक सिनेमा में संवाद नहीं होते, उन्हें दैहिक अभिनय की प्रधानता होती है, पर जब सिनेमा बोलने लगा उन्हें अनेक परिवर्तन हुए। उन परिवर्तनों को अभिनेता, दर्शक और कुछ तकनीकी दृष्टि के आधार पर आधार लेकर खोजें, साथ ही अपनी कल्पना का भी सहयोग लें। इसका उत्तर हो जाएगा, जब पहली बार सिनेमा ने बोलना सीख लिया, सिनेमा में काम करने के लिए लिखे पढ़े अभिनेता अभिनेत्रियों की ज़रूरत थी। जो पढ़े लिखे लोग थे उनकी क्या अभिने अभिनेता अभिनेत्रियों की क्या थी ज़रूरत थी। शुरू हुई क्योंकि जब संवाद भी बोलने थे, सिर्फ अभिनय से काम नहीं चलने वाला था। उस समय जो है पढ़े लिखे लोग चाहिए थे और उसमें केवल संवाद से ही काम नहीं चलने वाला था, बोलने सिर्फ अभिनय से ही काम नहीं चलने वाला था, वहाँ पे बोलना भी पड़ता था। मूक फिल्मों के दौर में तो पहलवान जैसे शरीर वाले, स्टंट करने वाले और उछल कूद करने वाले अभिनेताओं के काम चल जाया करता था। पहले क्या था कि जैसे मूक फिल्में बनती थी उसमें जो हिष्ट-पुष्ट शरीर वाले हैं, स्टंट करने वाले और उछल कूद करने वाले अभिनेताओं से काम चल जाया करता था। उन्हें संवाद बोलना था और गायन की प्रतिभा की कद भी होने लगी थी। और फिर उस समय क्या था कि उस समय उतने पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, उनको केवल अभिनय करना पड़ता था। लेकिन बाद में क्या हुआ कि फिर पढ़े लिखे जो अभिनेता अभिनेत्रियाँ थीं उनकी ज़रूरत होने लगी थी और अपने आप ही संवाद बोलना, उनसे अभिनय कराना, ये बहुत ही कठिन कार्य था। संवाद को बोलना और गायन की प्रतिभा की कद भी होने बढ़ने लगी उस समय। इसलिए आलम आरा के बाद आरंभिक सवाक दौर की फिल्मों में कई गायक अभिनेता बड़े पर्दों पर नजर आने लगे और उस समय गायक और अभिनेता क्या आने लगे उस दौर में सामने आने लगे। अभिनेता बड़े पर्दे पर नजर आने लगे। हिंदी उर्दू भाषाओं का महत्व बढ़ा। उस समय हिंदी और उर्दू भाषाओं का महत्व बढ़ने बढ़ने लगा क्योंकि सवाक फिल्में थी, उनमें बोलना पड़ता था। सिनेमा में देह और तकनीकी की भाषा की जगह जन प्रचलित बोलचाल की भाष भाषाओं का दाखिला हुआ। उस समय जन जो हमारी जो सिनेमा में भाषा जो बोलती फिल्म बनी थी उसमें हमारे जो क्षेत्रीय भाषा है उसका भी क्या महत्व दिया गया उसको सिनेमा में उसको बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया। सिनेमा ज़्यादा देसी हुआ, एक तरह की नई आज़ादी थी जिसमें आगे चलकर हमारे दैहिक और सार्वजनिक जीवन का प्रतिबिंब फिल्मों में बेहतर होकर उभरने लगा। और इसमें हमारे जो आज़ादी थी उसमें आगे चलकर हमारे दैहिक और सार्वजनिक जीवन का प्रतिबिंब फ़िल्मों में बेहतर होकर उभरने लगा। जो सार्वजनिक जीवन में हमारे जो घटनाएँ घटती हैं, उससे उसको महत्व दे, महत्व दिया गया उस समय। उसका, उसको फ़िल्मों में बढ़ चढ़ के उनका, उनको लिया गया। अब प्रश्न है अनुमान और कल्पना। अनुमान और कल्पना से हैं। मूक फ़िल्म देखने का एक उपाय यह है कि आप टेलीविज़न की आवाज़ बंद करके फ़िल्म देखें, उसकी कहानी को समझने का प्रयास करें और अनुमान लगाएँ कि फ़िल्म में संवाद और दृश्य की हिस्सेदारी कितनी है। अब इसका उत्तर हो जाएगा, यदि टेलीविज़न आवाज़ बंद रखें, फ़िल्म देखें तो हम पाएँगे संवाद और दृश्य ही फ़िल्म में प्र, प्रभावित बनाते हैं हैं? एकाग्रता उत्पन्न करते हैं। कई बार बहुत मूल फ़िल्में कई बार नीरस लगने लगती हैं। क्या लगने लग जाती हैं मूक फ़िल्म? नीरस लगने लगती हैं। कई बार बहुत स्पष्ट भी नहीं हो पाती हैं और कई बार वो जो मूक फ़िल्में होती हैं बिना बोलने वाली स्पष्ट भी समझ में नहीं आती हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि मूक फ़िल्मों से सवाक फ़िल्मों की क्या थी, बहुत ज़्यादा महत्ता थी उस समय, उनको ज़्यादा महत्व दिया जाता था। और सवाक फ़िल्में जो है धीरे धीरे क्या होने लगी, हमारे पूरे देश में बहुत ज़्यादा प्रचलित होने लगी और मूक फ़िल्में क्या हो गया इनका, इनको कम पसंद करने लगे लोग और सवाक फ़िल्मों का बोलबाला ज़्यादा हो गया उस समय। फिर धीरे धीरे जो सवाक फ़िल्में ही बनने शुरू हो गई।